पाँच पांडवों में कौन थे? सबसे पहला युधिष्ठिर, कि युद्ध जैसी परिस्थिति में भी जो स्थिर बुद्धि है, धर्मराज जिसको कह, जो धर्म के आचरण पर चलने वाला, इस संसार के अंदर जहाँ हर एक की मनस्थिति विचलित रहती है, वेवरिंग माइंड हो गया है, ऐसे समय में स्थिर बुद्धि वाले, स्टेबल माइंड एंड इंटेलेक्ट वाले कितने परसेंटेज लोग होंगे? ओनली वन परसेंट। दूसरा नंबर है भीम, अर्थात शक्तिशाली आत्मा, जिसके पास स्ट्रांग विल पावर है, दृढ़ निश्चय शक्ति है, दृढ़ता की शक्ति हो। आज जब दुनिया के अंदर लोगों का कॉन्फिडेंस खत्म हो रहा है, ऐसे दुनिया के अंदर स्ट्रांग विल पावर, दृढ़ता की शक्ति के साथ जीने वाले कितने परसेंटेज लोग होंगे? ओनली वन परसेंट। तीसरा नंबर है अर्जुन। अर्जुन यानी जो अर्जन करना जानते हैं, अर्जित करने का भाव रखते हैं, अच्छी बातों को ग्रहण करना जानते हैं। आज दुनिया के अंदर जब चारों ओर नेगेटिविटी हो, ऐसे नेगेटिव एनवायरनमेंट में सकारात्मकता को ग्रहण करने वाले कितने परसेंटेज लोग होंगे? ओनली वन परसेंट। ये थे अर्जुन। चौथा नंबर नकुल। नकुल यानी जो नियमों पर चलने वाले, सिद्धांतों पर जीवन जीने वाले। जहाँ आज दुनिया के अंदर लोगों के जीवन में कोई नियम सिद्धांत ही न हो, ऐसे समय में नियमों पर चलने वाले कितने परसेंटेज लोग होंगे? ओनली वन परसेंट। और पांचवा नंबर है सहदेव, जो सहयोग देना जानते हैं, क्योंकि उन्हें दिव्य दृष्टि का वरदान प्राप्त था, तो वो सहयोग समय पर, सही समय पर, सही स्थान पर, सही तरीके से सहयोग देना जानते थे।
आज दुनिया में सहयोग देने वाले तो बहुत लोग हैं, परंतु सहयोग देने के पीछे का आशय रहता है कि मेरी नेम प्लेट जरूर लगनी चाहिए, लोगों को पता चलना चाहिए मैंने इतना सहयोग किया है, या मेरा सम्मान होना चाहिए तब मैं इतना सहयोग दूं। परंतु सहदेव ने जब सहयोग दिया तो बिना किसी अपेक्षा के। आज की दुनिया में बिना किसी अपेक्षा के सहयोग देने वाले कितने परसेंटेज लोग होंगे? ओनली वन परसेंट। तो ये थे पांच पांडव। आप क्या समझते हो, कौन से पांडव हो? युधिष्ठिर हो, स्थिर बुद्धि वाले, स्ट्रांग विल पावर वाले भीम हो, अच्छी बातों को ग्रहण करने वाले अर्जुन हो, नियमों पर सिद्धांतों पर जीवन जीने वाले नकुल हो, या सहयोग देने वाले सहदेव हो। गीता का ज्ञान तो हमेशा पांडवों के लिए होता है और इसीलिए आज आप ये गीता ज्ञान सुन रहे हैं तो अवश्य पांडव तो है, परंतु ये डिसाइड करना होगा कि कौन से पांडव है। लेकिन जिस मंच से मैं देख रही हूं तो यही महसूस होता है कि आज हर कोई सुनने वाला अर्जुन बैठा है, जो अच्छी बातों को अर्जित करने के भाव से बैठा है। मुबारक हो ऐसे अर्जुनों को, बहुत बहुत मुबारक हो पांडव बनने के, भगवान के साथ प्रीत बुद्धि बनने के। दूसरी ओर अधर्म पक्ष के वाचक कौरव, जिसमें धृतराष्ट्र यानी जो अभिमान से युक्त, राज सत्ता बाहुबल भूमि के अभिमान से युक्त, और दूसरी ओर उसकी पत्नी गांधारी जो देखते हुए देखना नहीं चाहती थी, आंखों पर खुद पट्टी बांध लिया। जब मैं इसका अध्ययन कर रही थी तो मन में एक विचार आया कि आज अगर किसी का पति किसी कारणवश नेत्रहीन हो जाए तो उसकी पत्नी को उसका सहारा बनना चाहिए या खुद भी आंखों पर पट्टी बांध लेनी चाहिए। आपका विवेक क्या कहता है? विवेक यही कहता है कि पत्नी को उस पति का सहारा बनना चाहिए।
पतिव्रता उसी का नाम है। ये गांधारी कैसी पत्नी थी जो खुद भी आँखों पर पट्टी बाँध लिया, सहारा नहीं बन सकी। लेकिन तब महसूस हुआ कि महर्षि वेद व्यास जी की मन की कल्पना का विस्तार देखो। आज से पाँच हजार साल पहले उन्होंने इस बात को देखा था कि कलयुग के अंदर जब एक पति अपने अहंकार में अंधा होकर के गलत आचरण करता है तो उसकी पत्नी जानते हुए, देखते हुए, समझते हुए उसको रोकने का प्रयास नहीं करती। उस समय वो खुद भी अपनी आँखों पर पट्टी बाँध लेती है, सत्य की दृष्टि से अंधी हो जाती है और देखना नहीं चाहती है। आज ऐसी कितनी गांधारियाँ हैं जिन्होंने अपने आँखों पर ऐसी पट्टी बाँध लिया है। पतिव्रता माना पति का हर समय में सहारा बनते हुए, साथी बनते हुए चलना और उसको कहीं पर भी गलत रास्ते पर भटकने न दे, उसको कहेंगे कि पतिव्रता पत्नी। परंतु आज की दुनिया के अं-, अंदर जो हो रहा है, महर्षि वेद व्यास जी ने पाँच हजार साल पहले देखा और उसी बात को महाभारत के अंदर वर्णन किया है। आज अगर कोई पत्नी अगर जानती भी है कि उसका पति गलत या अन्याय को साथ दे रहा है, बढ़ावा दे रहा है, और अगर कोई आकर के उस पत्नी को कहता भी है कि भाई आप थोड़ा तो अपने पति को समझाइए कि ऐसा अन्याय तो न करे, तो आज की दुनिया में पत्नी क्या कहेगी? शायद यही कहेगी, अच्छा हमें तो पता ही नहीं था। यानी पता होने के बावजूद भी ऐसी आँखों पर पट्टी बाँध देती है कि हमें पता ही नहीं है क्या हो रहा है। और फिर उसके सौ पुत्र दिखाए और ये सौ पुत्रों के जो नाम चुने हैं महर्षि वेद व्यास जी ने, वर्तमान समय के चारित्रिक रूप में ऐसे लोग के प्रतीकात्मक रूप में उन्हें, उन्हें दर्शाया है।
जब मेरे हाथ में ये लिस्ट आई, अधिकतर कौरव के नाम जब दू से आरंभ होते हैं, दू का मतलब है दुष्टता या दुर्व्यवहार करने वाले या दूसरों को दुख देना जो जानते हैं। तब मेरे मन में विचार आया कि आज की दुनिया में भी माँ-बाप, कलयुग में माँ-बाप भी बच्चों के नाम इतने सुंदर रखते हैं, चुन चुन करके रखते हैं, इतने सुंदर भाव के साथ रखते हैं। तो ये धृतराष्ट्र और गांधारी कैसे माँ-बाप थे जो उन्होंने अपने बच्चों के नाम दू से रखे? आज की दुनिया में दू से एक ही नाम मेरी समझ में आता है, दुष्यंत, जो दुष्टता का अंत करने वाला है। परंतु यहाँ तो अधिकतर नाम दू से है। दुर्योधन, यानी जो धन का दुरुपयोग करता है। क्या आज के समाज में ऐसे बच्चे हैं या नहीं है जो धन का दुरुपयोग करना जानते हैं? कितने बच्चे हैं? महर्षि वेद व्यास जी ने आज के समय को पांच हजार साल पहले अपनी समाधि में देखते हुए अपनी मन की कल्पना के विस्तार से इन कैरेक्टर्स को चुना है। दुर्योधन, क्या आज के समाज के अंदर दुशासन जैसे पात्र है या नहीं है, जो दुष्टता से शासन करने वाले है? दुस्सह, दुश्शल, दुर्विमोचन, दुर्बुद्धि, दुष्कर्ण, दुर्मुख, हर एक इंद्रियां दुष्टता का भाव लिए हुए, दुर्बुद्धि, जिसके बुद्धि के अंदर दुष्टता चलती रहती है, दुर्विमोचन, जिसके दृष्टि ही खराब है, दुष्कर्ण, जो बुरी बातें सुनने के शौकीन है, दुर्मुख, जो हमेशा बुरे शब्द, बुरे वचनों का उच्चारण करते रहते हैं। क्या आज के समाज में ऐसे पात्र देखने को मिलते हैं या नहीं मिलते हैं? बहुत है। और लास्ट में एक बहन, वो भी दुश्शिला, शील यानी चरित्र, दुश्शिला जिसका चरित्र ही दुष्टता वाला था।
आज नारियों के चरित्र को अगर देखा जाए तो क्या ऐसे दुष्टता के चरित्र वाली नारियाँ इस समाज के अंदर नहीं है? बहुत है। और इसीलिए कहा कि पांडव भी है तो कौरव भी है। महर्षि वेद व्यास जी की मन की कल्पना के विस्तार को देखो, कितना सुंदर तरीके से वर्तमान समय के समाज को, जिसमें भाई भाई एक ही परमात्मा की संतान होने के नाते आपस में एक ही परिवार के हैं, लेकिन एक कौरव साइड पर है, एक पांडव साइड पर है।